ही हला अब्रीवन वेल्कम बैक तो मैं यूट्यूब चैनल स्टेवी देरिकाप जिसके आज हम नेक्स्ट्री पेजिस पेज नबर 110, 111 और 112 करेंगे जैसे जैसे इस एक्टिविटी में बताया हुआ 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 इस्ट्रक्शन को फोलो करते हैं तो ध्यान से सुनना सबसे पहले हामें दो बोक्स लेने हैं इस तरह ऐसे कि एक बोक्स बढ़ा होना चाहिए और दूसरा छोटा ताकि जो सेकुनड वाला बोक्स है वो इसली पहले वाले बोक्स के अंदर स्लाइट हो जाएं उदर चला जाए जैसे आपका पैन होता है ये पैन का क्याप हलका से ब इस लार्ज बोक्स में यहां पे खलका से होल बना रहा है यह ब्लैक डोट दिख रहा है आपको इस वन बना लिया वह आपको पास की हल्प से या पैंसिल की हल्प से बना सकते हो और इसके उपर आपको यह स्क्वेर वाला कट लगाना है चोटा से इन देस पॉलर बोक्स काट आउट फों दे मिडल स्क्वेर विदेसाइट अबाउट वाले में चुटा साथ होल कर दिया नाव जादा बड़ा स्क्वेर नी बनाना बिल्कुल जोटा से स्क्वेर कट करना यह जो आपको पो पॉर्शन दिखाया गया दो कटिंग्स की हमने एक तो स्मॉल वाले में यह स्क्वेर बनाया एंद बिग वाले में चुटा साथ होल कर दिया नाव कवर इस ओपन स्क्वेर इन दबॉक्स भी पर अब जो आपने यह स्क्वेर कट के यहां पे प्रेसिंग पर लगा देंगे मतलब रांस पेरेंट वाला ओकै तो सॉरी ट्रांसल सेंट लगाएंगे तांकि उसमें से थोड़ा धुंदला देखें नेक्स्ट आपको क्या करना है स्लाइट थे स्मॉल वाले के अंदर डालना है इस तरह से डालना है कि जो होल है वो ट्रांसलुसेंट के साथ ज्वाइंट हो जाएंगे मतलब दोनों का ही अंदर वाली अब यह work कैसे करेगा देखो holding the pinhole camera look through the open face of the smaller box you should use a piece of black cloth to cover your head the pinhole camera now try to look at some distance object like a tree building through the pinhole camera अब आपको क्या करना है जो यह हमारी open वाली place है यहां से आपको अपना face रखके आप cover कर सकते हो मतलब यहां से तांकी light ज्यादा ना आए आप black कपड़े से इसको cover कर सकते हो यहां से आपको देखना जो वो hole है उसके आसपास जितनी भी चीज़े उन सबको देखना है अब जितने भी उप्जेक्स आप देखना चाहते हो आप उसमें से देख सकते हो मूव दे स्मॉलर बोक्स forward and backward तो अंदर वाला जो box आगे पिछी हो सकता है ना इस वन जो green वाला box आगे पिछी हो सकता है तो जैसे forward backward इस तरह से करकर के देखो आप इसको उससे क्या होगा देखो पुदे अंसे सुनना तिल यू प्टा पिक्चर ओंदर ट्रेसिंग पेपर पेस्टे बंद अधर अधर अंधर आप इस पिंहोल इमेज इस दिफ्रेंट फ्रम द शैडो लुक थ्रो यूर पिंहोल काम्रा पे जो इमेज बन रही है वो दिफ्रेंट है डू दू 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 द इस अधर इमेज इस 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 मतलब बिल्कुल सिधा अपसाइड पाउल पींहोल काम्रा में ऐसे दिख रही है उल्टी वह जाएगा आपका अपसाइड दाउन की जो आपको वाली साइड ती वो डाउन होगे अपको वाली साइड दाउन हो चिके इरेक्ट ओर उसका यह होता है now let us image the sun what with pinhole camera we need a slightly different setup for this we just need a large sheet of cardboard with a small pinhole in the middle अब आपको यह पिन होल काम्रा की एक्टिविटी खतम होगी बहुत इंडरस्टिंग सापका camera बन गया simple सा जिससे आप अब अब्जेक्ट देख सकतो उनकी shadow के बार में analyze कर सकतो अब हम क्या करेंगे camera बनाएंगे sun की image देखने किये we just need a large sheet of cardboard with a small pinhole in the middle अब आपको क्या चाहिए एक cardboard चाहिए एक चोटास है यहाँ पे pin का hole पीन जितरा hole चाहिए now hold the sheet up in the sun and let the shadow fall on the clear area अब इससे क्या करो यह जो pin वाल होल है इसको sun की तरफ करो और जो shadow है वो नीचे बनेगे do you see a small circular images of the sun in the middle of the shadow on the cardboard sheet तो वो दिखेंगी क्यूंकि जो वो light है वो इस pin में से पास होके shadow बनाएगी look at these pin hole images on the sun when the eclipse is visible from your location adjust your pin hole and screen to get a clear image before the eclipse is to occur look at the image of the eclipse begin you will notice you will notice image of the sun gradually becoming darker and eclipse start never ever look directly on the sun so activity तो यहाँ खतम हो गई चीक है यहाँ simple आपको बस एक pin hole camera बनाना सिखाया और इसमें हमें बताया गया कि किस तरह से बनेगी तो यह इस तरह बनेगी इस चीज़ की है ना बट शैडव इस तरफ से बनेगी तो यह circular बनेगी मतलब इसकी जो शैडव की शेप है वो change होगी size भी change हुआ shape भी change हुई बड़ जो boundary है वही रही boundary यह ली तो उसने अपनी image से ना वही चीज़ इस ने इस प्लेइन की घिया next topic है हमारा never ever look at the sun directly हमें sun की तरफ डिरेक्टली कभी नहीं देखना चाहिए क्योंकि sun की जो रेज होती है वह बहुत harmful होती है there is an interesting pinhole camera in nature sometimes when we pass under a tree covered with large number of leaves we notice small patches of sunlight under it these circular images are in fact pinhole images of the sun तो जो हमने cardboard से बनाया था पूरे cardboard में चुटी इसी hole करके उसको sun में रखा था यह जो second वाली activity थी वह ही कहते है हमारे nature ने भी कर किया है कैसे जो हमारा tree है उसकी shadow बनती है ना देखो तो यह natural pinhole है क्योंकि जो वो shadow है वो छोटी छोटी शोटी shadow बनती है वो ट्री के इतने सारे leaves की वज़े से बनती है जितने भी उसमें gaps होते हैं वो सारे gap क्या करते हैं एक circular image को बना देते हैं जो sun की shadow यह होगा try to locate image of the sun when an eclipse occur next तो eclipse में भी आप ट्राय करना अगर आपका मोका मिला यह देखने का Bujo has this thought we saw upset down images of people on the road with one pinhole camera what about images of the sun? Did we notice them to upset down or anything like that तो वो पूछ रहे है कि जो pinhole camera था उसमें हमें रेक्तिमेज में अपसाइड डाउन देखी तो sun वाले camera की क्या बात है तो पहेली ने सोचा surely all these results we are seeing forming the shadow and the pinhole images are possible only if light moves through the straight path तो पहेली ने बस कुछ भी नहीं वही concept को दुबारा बताया आपको यहां तक सामें जाया है यहां तक हमने बस एक camera के बारे में सिखा जो एक सिंपल से अपके activity की next activity 6 पे चलते है let us use a piece of pipe और a long rubber tube light a candle and fix it on the table एक candle जलाओ और उसको fix कर गदा कि वो गीर है ठीक है now standing at the other end of the room look the candle through a pipe बहुत दूर से एक pipe से उस candle को देखो is the candle visible bend the pipe a little while you are looking at the candle तो दे आपकी candle यहां पे है ठीक है पहले आप एक long pipe से देख रहो यहां पे बिल्कुल straight तो क्या आपको candle दिखी फिर हम क्या करेंगे उस pipe को हलका से इस तरह से fold करेंगे is the candle visible now turn the pipe a little to your right or left can you see the candle long मतलब जब तक आपको candle नहीं दिखते आप इसको rotate करते रहो आते रहो इदर उदर करके what do you conclude from this this suggests that light travel along a straight line इसका मतलब है जो light है जो एक candle की light है वो एक straight path में पास कर रही है समझ रहे हो this is why when ओपे क्यों object of strap the shadow form इसलिए shadow बनती है क्यों देखो यहां पे एक object है suppose और यह एक person खड़ा है यह shadow है मतलब यह light है अब यह light इससे टक्रा के ऐसे ऐसे भी तो जा सकती थी ना नहीं वो ऐसे नहीं गई वो इसके ऊपर टक्राई वो straight ही जाती है इसकी वजह से अगे जाके उसकी shadow बन गई समझ आया तो इससे हमें एक नहीं चीज़ पता लगी that light always travel in a straight path light हमेशा सीधी ही जाती है वो कभी इस तर ऐसे नहीं जाती यह यहीं नहीं होता कि यहां कोई box पड़ा है तो light उससे टकड़ा कि अपना path change कर लेगी फिर वहीं से straight हो जागी no यह चीज़ नहीं होती light always travel in a straight line चीग है next topic पर चलते है that is our mirrors and reflection अब mirror तो सबको पता होगा क्या होता है mirror जो आप अपने घर पे हर रोज यूज करते है अपना face रोज ही देखते हो ready हो के what you see is a reflection जो हम mirror में देखते हैं जो हमारी image बनती है उसको क्या बोलते है हम reflection we also see reflection of other objects that are in front of the mirror अब देखो आप यहां खड़े हो आपके बाल भी आएंगे साथ में आपके हाथ में कुछ हो रहा है वो भी आएगा इधर वाले हाथ में कुछ हो रहा है वो भी आएगा अपने cap वोगरा पहनी है सब कुछ मतलब उस mirror में आता है sometimes we see reflection of tree building and other objects in the water of a pond or a lake तो mirror के इलावा और पानी के पास एक प्री है तो उसकी reflection यहां पर बनती है अगर आप पानी के पास जाके खड़ा हो जा तो आपकी भी बनती है है तो इस concept को समझने के लिए हम एक activity करते है that is activity no.7 this activity should be done at night और इन डार्क दुन या तो अंधेरे वाले कमरे में करो यार आप में ask one of your friend to hold a mirror in his hand जैसे इस लड़की ने पकड़ा हुए उसका बोलो कि तुम mirror ऐसे पकट के खड़े हो जाओ stand at another corner with a torch और torch आप जब उसके उपर डालोगे उस mirror के उपर तो वो reflect होके आगे चली जाएगे ऐसा क्यूं हुआ देखो adjust your finger with a small gap between them so that you can beam of light इसको बोलते है हम beam of light जो इस तरह हैं स holding do the patch of light on the another side now adjust the direction of the torch or the path मतलब आपको just adjust करना है यहां mirror है आपकी यह light है यहां दूसरा फ्रेंड कर आपको इस तरह ऐसे light उस पे करनी है कि जो beam हो टकरा के अपने friend के ऊपर जाए this activity suggests that mirror changes the direction of light that fall on it मतलब जो mirror है वो reflect कर देता है किसी भी light को टकरा के वो से आगे चली जाती है here is an activity that show light traveling along straight line and getting reflected from a mirror तो हमने इस activity में भी वो ही concept सीखा कि जो light है वो straight ही जा रही है और mirror से क्या कर रही है वो reflect कर रहे है reflect करके अपने path को change कर रहे है चीग है इसी वजह से जो हमारी image है वो mirror के उपर बनती है now let's see activity number 8 fix a comb on one side of a large thermocall sheet एक thermocall की sheet ले क्यान है जिस पर अपने models बगारा बनाते हो यहाँ पे एक comb रख देना है जैसे एक green वाला comb दिखाया गया चाहिए thermocall sheet and fix a mirror on the other यहाँ एक mirror रख देना यह mirror रखा हुए आप नाओ spread a dark colored sheet of paper between the mirror and the comb यहाँ एक sheet of paper रख देने mirror and comb के बीच में this one यह एक sheet of paper है अब आपको क्या करना है या तो कोई sunlight या आप torch की यहाँ से beam of light मारोगे इसके ओपर mirror के ऊपर what do you observe do you get a pattern of similar of that shown in figure 11.9 this activity give us idea that manner in which light reflect and get reflective from a mirror इसमें कुछ भी नहीं हुआ देखो देहां से सुनो जो यह light थी यह पहले mirror के ऊपर गई फिर वो reflect करती रही एक table के ऊपर मतलब जो आपने यहाँ पर पेपर लगाएगा फिर वो comb के ऊपर इस तरह से reflect करी पहले इधर गई फिर comb पे फिर यहां आगे फिर इधर गई फिर comb पे फिर यहां आगे वो double imagery सा बन गया क्यूंकि जो यह comb है उसकी shadow भी बनी यहां से light है और opaque object है shadow बन गई एंड वो mirror के साथ reflect हो यहां भी बन गई इसलिए double image बन रही है देखो एक तो इस तरह से lines बन रही है एक इस तरह से बन रही है reflect वाली हो गई and this one is shadow so हमें जाया this was your activity number 8 so यहां पर हमारा यह page भी complete हो गया 11 and 12 कल हम discuss करेंगे हमारे next two pages 113 and 114 आज की class में को doubt हो you can ask in the comment section आज में हमने बस एक ही concept किया कि जो mirror हो light को reflect करता है second thing जो light हो straight line में travel करते है okay so I will see you soon in the next video till then take care and bye bye